आटा बताईए का यह फाइन आटा है यह बच्छत बजार में कितने कह दीए 10 किलो का प्रकेट है लालमसूर कैसे दे दिए 260 रुपे और यह काले चने 230 रुपे 280 रुपे की 2 किलो ठीक है तो है 1200 रुपे किलो है अधरक बताना दोस्ता देर्सो रुपे पाओ और यह लेसं लेसं बेर सूरुपे का आधा किलो आपी लेसं देख सकते हो काफी एख इनादमें और और यह नीभू boon coo 70 रुपे पाव नीभू आ पढ़े और यह मोटी मिर्च 52 कि पचास रुपे की दो, 10 रुपे के, 25 रुपे की गड़ी मिल जाए की धन्या बोदीने की, खीरे के हैसा अब दे दिये, 50 रुपे किलो, 600 रुपे का, अड़ी वाला है, और बैगर हड़ी वाला, 700 रुपे का, तोकन्स का सिल्सला नहीं है यहां पर रमजान के हवाले से यहां पर रेट्स क्या चलने वीडियो पर डटे रहें मैक्सिमम शेयर करें ताकि आपको बच्चत की चीजे पता लगती रहें असलाम अलीकुम सर्थ कैसे हैं खेरिस से अच्छा सर आटा बताईएगा यह फाइन आटा है यह बच्चत बजार में कितने के दीए दस किलो का पैकेट है पिछले वीग जो हम दे रहे तेरह सो बचास का देरह दे लेकिन इस वीग जो ने तेरह सुरुपे गार तेरह की दे देख सकते हैं नमक बी जबरतस्त है और यह सर्फ 25 रुपे का दिया गया है अच्छा यह मूम की डाले ओर लाल मसूर कैसे दे दिए 260 रुपे और यह काले चने 230 रुपे और यह वाले चने वाइट चने 8 mm है काबली चने किलाते हैं 8 mm यह 370 रुपे तीन सो सथर रुपए आगया अच्छा भई हमारे पादा सब्सक्राइब आजे चने की डाल रुपए दो सो फिर सूर आगए बढ़ते हैं ये क्या क्या लाती है जाना मलका मसूरिया क्या है सब दिए जे एक काफी रेट बहुत मुनासिब है यहां पर जी थाईसु रुपए क चावल पर हो रही है बहुत मारा मारी यह जो मार्किट में 280-300 रुपए यह तूटा नहीं है मैं आप तो इसलिए करीब करके दिखा रहा हूं यह चावल तूटा नहीं कैच आप दिये थे यह 500 के साब से चावल बहुत बेतरी ने और 500 रुपए के की बहुत मुनासिब रेट है अचा भाई अब प्याज कैसे दे दिये एक सो असी की दो किलो एक सो असी रुपए की दो किलो ठीक है और आलू 90 रुपए के दो किलो आलू अब यहाँ पर कितने के के दे आपने और यह समयाँ पचास की है यह 500 की पांच है और पचास की एक साथ से 30 रुपए की यह मिल जाईगी असलाम अलीकुम सार ये खजूरे बताईगा खजूरे कैसे दे दिये भाई धाई सो रुपे किलो है अच्छा की सिंध की खजूर यार खजूर तो देखो बहुत मुनासिब रेट पे ये धाई सो रुपे केजी अच्छा ये पैकेट वाली क्या है ये दूसरी ये ज़्ट सो आदा किलो का देट सो रुपे का पैकेट है आच्छा भाई जी है आच्छा ये पाई ये जङन प्आए ना दोस्त पाई का 3-4 पाऊ देर्षो रुपे पाऊ और ये लेशन डेर्षो रुपे का आदा किलो आभी लेशन देख सकते हो काफी तादाद में और ये नीवू 70 रुपे पाउ नीबू आ गए और ये मोटी मिर्च 50 रुपे की आदा किलो उस बंडल में के है यह दनिया पुदीना यह दनिया पुदीना भी पड़े वे हैं यहां पर वो क्या है साब दिये यह 10 रुपे के 2 10 रुपे के 2-5 रुपे की घड़ी मिल जाएगी धनिया पुदीने की अच्छा आप यह पालक देख सकते हो रिफ्रेश है अभी आईए कैसाब है बिटा 50 रुपे किलो 50 रुपे किलो पालक आ गए अच्छा यह टिमाटर बता ने टिमाटर कैसे दे दिये 100 के 2 किलो टिमाटर आ गए और यह लौकी लौकी 50 रुपे किलो भाई खीरे आगे खीरे कैसाब दे दिये 50 रुपे किलो खीरे अच्छा बिटा यह बता सकते हो कि यह तुरही कैसे दिये बिटा तुरही 60 रुपे किलो 60 रुपे किलो आप यह देख सकते हो अच्छा बाब यह इन्होंने काटा है और गोश छे सो रुपे का अड़ी वाला है और बेगार हड़ी वालाए साफ सो रुपे का इस तकि के कि पब्ली के गोश पे तुटी पड़ी भी है पबलिक क्योंकि गोश पे जो है एक जबर्दस्था डिस्काउंट है असल में गोशी इक्वालिटी होती ना भाई ये सामने सामने कट रहा है जानवर तो आप इजीली इसको ले सकते हैं और पब्लिक की भी गोश पे बहुत ज़ादा है अचा ये बताओ ये क्या है मैकरोनी कैसे दे मुझे तुम दोनों मैकरोनी लग एक पास्ता भी घड़ा हुआ वह पास्ता है ये मूटी मैकरोनी है तो कैसे दिये और ये मसाला क्या है यह गरब मसाला पचास सौंफ पचास लाल मिर्चे कोर्मा बिर्यानी सब पचास उपे अच्छा और ये क्या वी आई-पी पत्ति ये पांसो रुपे की आदा किलो क्या बात है और चावल ये अच्छा आप चावल देख सकते हो रोज मरा के लिए आप इजिली इसको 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 इस्तमाल कर सकते हो चावल रोज मरा के लिए ये बहुत बेतरी नहीं कितना होता है छे छोते हैं आप यह देख सकते हो इस तरीके के यहां पर अगर आप लेना चाहिए तो अच्छे यह यह सर्फ खुला सर्फ इतने कि यह 500 रुपे किलो और यह वाला पैके यह जवाब हो गया एक सो बीस रुपे का पैकेट और यह मच्छ मैंठ कोई इस गतने का नबे रुपेगा यह मिल जाएगा और यह के चीज है जैली कस्टड कितने के सो रुपे का पैकेट है जबर्दस अच्छा यहां पर चीजे आपको चीजे मिल रही है ना वो तम जो मार्केट से 20 रुपे 25 रुपे कम में मिलने जब आप पॉइंटेटी में लेते हैं तो आपक बहुत मुनासिब है बाहर यह चीजें असमान से बाते कर रही है रेड्स बहुत जादा है बहुत जादा है हम जो भी चीज आपको दिखा रहे है एरिया वाइज आपको रेगुलर बेसिस पर इसली दिखाते है कि कोई अंचूली का है कोई जाफर तैयार का है कोई किसी और जगह के वहां से वह चीजे ले सके तो भाई अभी चीजें आपने देखी चावल भी बहुत मुनासिब से आटा भी सस्ता मिला यह चीजें बाहर नहीं मिली गोज भी ला जावा पर तो वीडियो पर ढटे रहें और इसी तरीके से वीडियो को वाच करते हैं मैक्सिमम शेयर क करें ताकि लोगों को पता लगे कि इस तरह यह चीजें मिल रही हैं इसाथ पाउंडेशन करांकी बच्चत बजार जबर्दस सा बच्चत बजार है अभी हम स्टार्ट पे आए वे हैं पपली गारी है डीली बेसिस पे इंशाला फिर मुलकात होती इसी तरह की वीडियो उस झाल